Hello friends, welcome back to my channel. This is your friend Karan. तो वीक अहेड के एनालिसिस करते हैं और लास्ट वीक हमने जैसे बात की थी कि ये लेवल्स जब तक होल्ड कर रहे हैं तब तक निफ्टी में एक बुलिशनेस रह सकती है और यहाँ से आप देखोगे तो एक बहुत अच्छा सा ये बाउंस भी आया था एंड फाइनली ये लेवल को हमने जो ब्रेक कर दिया जिसकी हमने बात की थी 18,400 से 450 के बीच में, तो ये लेवल ब्रेक हुआ एंड टुडे इटसेल्फ वापस से इस लेवल से रिजेक्शन हुआ, ऐसा भी हम बोल सकते हैं। तो analysis after a very long time, maybe after one and half months, bearish view में रहेगी इस बार और कहीं ना कहीं मार्केट में अब एक करेक्टिव मूव आ सकता है, that is a quite high possibility, ऐसा मुझे चार्ट्स पे दिख रहा है। सो लेवल्स की अगर कुछ बातें करें, so now I think it's a sell on rise, इस टाइप का माहौल फिलहाल क्रिएट हो रहा है, एक शॉर्ट टर्म करेक्शन आ सकता है मार्केट में। सो एनीवेज, अब मेरे को जो लेवल्स दिख रहे हैं चार्ट पे दोस्तों, अगर कोई गैप डाउन से हम ओपन होते हैं तो मे बी ये जो कुछ हाइज हैं ये एज अ रेसिस्टेंस वर्क करेगी और अगर कोई छोटा सा ही गैप डाउन है और वापस से वो करेक्टिव मूव आती है तो what I consider is 18,350 के आसपास एक रेसिस्टेंस जोन प्लॉट होएगा और ये as a resistance area face करना पड़ेगा stock market में निफ्टी को और फिर यहाँ से वापस से हम नीचे आते हुए देख सकते हैं कमिंग वीक में। तो जो एनालिसिस है कमिंग वीक के लिए वो बेरिश ही रहेगी निफ्टी के लिए। और banknifty की बातें करूँ दोस्तों तो इनफैक्ट banknifty में हमारी जो बातें हुई थी कि जब लास्ट वीक कि जब तक ये प्रीवियस लेवल्स होल्ड कर रहे हैं तो इसमें कहीं हम बेरिशनेस देखने की बात नहीं करेंगे। और मैं actually new life time high भी एक्सपेक्ट कर रहा था जो कि हमने ऑलमोस्ट देखा भी इस वीक में आते हुए, और फिर उसके बाद लास्ट तीन दिन में आप देखोगे तो एक अच्छा सा फॉल आया है। और इस फॉल में भी अगर हम लेवल्स की बातें करें तो ये लेवल्स अभी तक होल्ड कर रहे हैं ऐसा ही बोलेंगे। वो मेरा ऐसा मानना है निफ्टी अगर बेरिश मूव दिखाएगा तो ये भी लेवल्स को होल्ड नहीं करने वाले और बहुत जल्दी ये ब्रेक होने वाले हैं। सो banknifty के लिए एनालिसिस भी कहीं ना कहीं बेरिश ही रहेगी। और अगर कोई डायरेक्ट फॉल आता है और हमें कोई अच्छा सी अच्छी एंट्री लेने की अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है तो एक अपॉर्चुनिटी के लिए अगर डायरेक्ट फॉल आ गया और वापस से कोई रिवर्सल आता है तो ये जो प्रीवियस जोन्स है 43,100 से लेके 200 के बीच में या 150 के आसपास, forty, 43,100 के आसपास आप समझ सकते हैं इस जगह से कोई रिवर्सल देखने मिलता है। So that is a bearish setup. और फिर हम कमिंग वीक में banknifty को भी और नीचे में जाता हुआ देख सकते हैं। और एक्चुअली तो पीएसयू बैंक जो कि बहुत अच्छे तरीके से चल रहे थे उसका इंडेक्स आप देखोगे तो उसमें एक बहुत अच्छा बेरिश मूव आया है लास्ट एक दो दिनों में। इसके लिए ये कहीं ना कहीं मार्केट में, क्योंकि ओवरऑल जो निफ्टी बढ़ रही थी आप देखोगे तो काफ़ी स्टॉक स्पेसिफिक बढ़ रही थी। और डेली का चार्ट हम खोल के देखते हैं अगर पीएसयू बैंक के इंडेक्स का, तो यहाँ से ये एक बेरिश सेटअप ही दिख रहा है। यहाँ से कुछ ये एक टॉप बना हुआ है और ये एक रिवर्सल पैटर्न है। अगर आप टेक्निकल एनालिसिस की बात करो तो ये रिवर्सल पैटर्न फिलहाल मुझे बनती हुई दिख रही है। तो अगर कोई यहाँ पे अब वापस से सेम पीएसयू बैंक में भी जो सेटअप है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा बेरिश ही दिखेगा। उसमें से एक है पीएनबी, जो कि पीएनबी का हम चार्ट देख लेते हैं दोस्तों। तो ये पीएनबी का 15 मिनट्स का टाइम फ्रेम का चार्ट है और इसकी अगर हम बातें करें तो इसमें कुछ यहाँ से एक ऐसी एक ट्रेंड लाइन बनती हुई दिख रही थी जो कि ये ब्रेक हुई है और फाइनली एग्जैक्टली ट्रेंड लाइन के एग्जैक्ट उस एरिया से रिजेक्शन भी देखने मिला है। तो कमिंग वीक में मेरा ऐसा मानना है कि पीएनबी में हम और नीचे की तरफ मूव आता हुआ देख सकते हैं और बेरिश सेटअप बनता हुआ देख सकते हैं। तो आप अपने वॉच लिस्ट में शॉर्ट सेल के लिए पीएनबी को रख सकते हैं। और एक दूसरा स्टॉक है, फिर कोई और स्टॉक्स की बातें करें तो PFC, power finance corporation. Power finance corporation में भी आप देखोगे दोस्तों तो ये कुछ इस टाइप का पैटर्न बना है और फाइनली ये जो लोस थे ये ब्रेक हुए और वापस से इस लोस के आसपास है। तो इसमें हम कैसे वेट कर सकते हैं कि अगर कोई नीचे की तरफ पुश आता हुआ दिखता है, वापस से ये जो एक लेवल है 140 का, अगर वो ब्रेक होते हुए दिखता है तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी शॉर्ट सेल करने के लिए और फिर कमिंग डेज में हम इसमें भी बेरिश मूव आता हुआ देख सकते हैं पीएफसी में गाइस। तो ये एक डबल टॉप भी बोल सकते हो। अगर आप बाद में हायर टाइम फ्रेम पे आके देखोगे तो ये आपको एक डबल टॉप टाइप का भी सेटअप दिखेगा उस वक्त बाद में। और दूसरे कुछ स्टॉक की बातें करें तो एसीसी की बातें करते हैं दोस्तों। तो एसीसी में भी ओवरऑल यहाँ पे पिछले कुछ टाइम से साइडवेज ही चल रहा था और मेरा ऐसा मानना है कि अब अगर मार्केट में करेक्शन आएगा तो पीएफ, ये एसीसी सीमेंट में भी दोस्तों ये जो जोन साइडवेज का बना हुआ है ये हम बहुत ही जल्द ब्रेक होता हुआ देखेंगे और फिर उसमें भी बेरिश सेटअप हम अपना देख सकते हैं कमिंग वीक के लिए। So this is also a good probability trade. इसको अगर आप डेली के चार्ट पे भी आके देखोगे तो ओवरऑल ये जो एक काफ़ी अच्छा इसने रन दिखा दिया है यहाँ पे और प्रीवियसली ये एक इसके लिए रेसिस्टेंस एरिया है गाइस। जैसे आप इधर देखोगे तो इधर भी रिजेक्ट हुआ था और ये ठीक है एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट था पर रिजेक्शन ही था। तो इस एरिया में आके वापस से वीकनेस दिखा सकता है, that is a quite high possibility. So you can keep this stock also in your watch list. और फिर फार्मा सेक्टर में भी ओवरऑल मुझे तो वीकनेस दिख रही है और उसमें से लेकिन ये एक स्टॉक है सन फार्मा। तो अगर ये डेली का चार्ट हम देखते हैं दोस्तों और इसकी ट्रेंड लाइन बनाते हैं तो इस टाइप से कोई ट्रेंड लाइन बनती हुई दिख रही है। तो it is quite high possibility कि ऊपर आप देखोगे तो ये डबल टॉप टाइप का पैटर्न बना हुआ है और ये डबल टॉप का इधर ये ब्रेक हो चुका है। तो ये ब्रेक होने के बाद वापस से अभी नीचे ट्रेंड लाइन की तरफ हम धीरे धीरे आता हुआ देखेंगे, पर ट्रेंड लाइन की तरफ आने में शायद दो तीन वीक्स भी लग जाएंगे। सो दो तीन वीक्स के लिए अच्छा है, आप छोटे टाइम फ्रेम पे फाइव मिनट्स के शायद टाइम फ्रेम पे आके इसको एनालाइज करते रहोगे एज अ बेरिश सेटअप। तो ये मूव अगर आता है तो आपको बहुत सारी ट्रेड अपॉर्चुनिटीज मिल जाएंगी छोटी छोटी स्विंग की। फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पे आके देखोगे तो हम ऐसा एज्यूम कर लेते हैं कि इसको शायद साढ़े नौ सौ के आसपास आना है और अभी बैठा हुआ है नाइन नाइन्टी थ्री के आसपास, तो सीधा तो आएगा नहीं, कहीं ना कहीं जिगजैग होता हुआ आएगा। तो उसमें से काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ आपको शॉर्ट सेल करने की मिल सकती है in coming weeks. So you can keep this stock Sun Pharma also in your watch list guys. और फिर एक दूसरा स्टॉक है यूबीएल।
तो गाइस यूबीएल का ये डेली का चार्ट है, इसमें आप देखोगे तो ये डेली के चार्ट में जिस टाइप के स्विंग्स चल रहे हैं और ये कहीं ना कहीं बहुत चॉपीनेस में ही घूम रहा है। तो ये जो मूव है मेरा ऐसा मानना है वापस से वापस नीचे फिर शायद ऊपर आएगा कि नहीं आएगा वो बाद में देखेंगे, पर अभी जो नेक्स्ट मूव है ये नीचे की तरफ दिख रहा है और प्राइस एक्शन वाइज भी अभी तो देखोगे तो काफ़ी बेरिश कैंडल्स भी बनी हुई है यहाँ पे। So this can be a good trade setup for coming week, जिसमें कि हम बेरिश मूव आता हुआ देख सकते हैं। बट देन ऐसा ज़रूरी नहीं कि यहाँ से ऐसे ऐसे कैंडल ड्रॉप होती जाएंगी। सो इसको किस तरीके से हम ट्रेड कर सकते हैं वो 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे आके देख लेते हैं एक बार लोअर टाइम फ्रेम पे। तो लोअर टाइम फ्रेम पे आप आके देखोगे तो ओवरऑल जो ऊपर स्ट्रक्चर बन रहा था ये स्ट्रक्चर का यहाँ पे ब्रेक हुआ है। तो अगर कोई पुल बैक आता है और ऑलमोस्ट ये ऐसा हम बोल सकते हैं 1760 से लेके 1765 के जोन में अगर कोई रिवर्सल दिखता है तो this can be a very good opportunity to go short in this stock UBL guys. और फिर एक लास्ट स्टॉक की बात कर लेते हैं जो कि है इंडिगो। तो इंडिगो में भी गाइस आप देखोगे तो इस वीक काफ़ी एक अच्छा सा सेल ऑफ हमें आता हुआ दिखा है नीचे के साइड पे, आपको सेल ऑफ नीचे के साइड पे ही होएगा। और इसमें जो सेल ऑफ था उसमें ये कुछ ऐसे लेवल्स थे जो होल्ड करने चाहिए थे अगर अप ट्रेंड में इसको कंटिन्यू होना है तो, लेकिन वो लेवल्स ब्रेक हो गए। तो अभी ये जो ऑलमोस्ट 1990 के लेवल्स है दोस्तों, ये एज अ रेसिस्टेंस वर्क कर सकते हैं। और कमिंग वीक में अगर कोई पुल बैक देखने मिलता है स्टॉक में तो that is a quite high possibility कि ये जगह से रिवर्सल हमें मिल सकता है। So you can grab this opportunity if you keep this stock in your watch list. So this is it for this week guys. I hope कि आप लोग को मजा आएगा वीडियो में। मजा आया तो लाइक जरूर प्रेस करना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लो और फिर जल्दी मिलेंगे। तब तक अपना ध्यान रखिए, अपने माता पिता का खास ध्यान रखिए, क्योंकि उनका आशीर्वाद आपके सिर पर बना रहेगा दोस्तों, तो जिंदगी में सफलता हर जगह बहुत ही आसानी से मिलेगी। टेक केयर, सी या।